बिवानी महम रोड स्थित बंदर वाले जोहड से लगते हनुमान मंदिर में देर रात सभी महंत सो रहे थे अचानक कुद बदमाश मंदिर में आये और महंतों पर लाठी डंडों से हमला कर दिया कुछ महंतों ने अपना बचाओ किया लेकिन बदमाशों ने सोंवार गिरी महंत को बुरी तरह से पीटा। सोंवार गिरी को आननफानन में अस्पताल लाया गया लेकिन उपचार से पहले ही उनकी मौत हो चुकी थी। हमले में दो तीन अन्न महंतों को मामली चोटे आई प्रेले महंतों से मारपीट की, इसके बाद बदमाश मंदिर में रखी अलमारी खोली और उसमें रखे करीब 29,000 रुपे लेकर फरार हो गए। सुचना पाकर खुद एसपी गंगराम पुनिया पुलिस टीम के साथ मौके पर पहुंचे और सभी तत्यों की जान शुरू की, एसपी गंगराम पुनिया ने बताया कि फिलहाल, घायल महंतों और आसपास के लोगों से पूछताच की जा रही है और सभी पहलूं से मामले की ज मंदिर में महंत जितंद्र गिरी और अशोग गिरी ने इस लूट वा हत्या की कड़े शब्दों में निंदा की है और जुना अखाडे की तरफ से सरकार वा प्रशासन से ऐसी घटनों पर रोक लगाने के साथ आरोपियों को जल्द से जल्द गिरफतार करने की मांग की है जा लिए ने जमें इस गेट से निकला हूं वाकन और एक आज नी साइड से आदना देख्या मन्थ और मूब बांद रहा था तो मुझा था कराक गया पहले फिर महां से कुछ यह नुगलबाव में तक एला हूं फिर मैं पुल्स चोकी गया हूं गटना गट्रियास रिजह न गटे परशासंद से और हस्कार से हमारी काम ना करते हैं कि बहुत से आसरम में हैं जो कि हमारी सब बैता कोचा रखे हैं तो अगर ऐसा ही रहा तो सब कुछ नश्ट हो जाएगा इसके पीछे कैसाजी से क्या कि वल धन के लिए लोग वा रहे हैं धन के लिए आते तो मारते क्यों एक ते ऐसी सन्यासी को मारा गया इनका नाम है तपस्वी संतावास ओमार गिरी जी तो बड़ी खेत पहुंचा है जोनाखड़क तरब से कामना करते हैं कि आप लोग सरकार हमें पूरी स्वक्षा दे और जल्द से जल्द जीन वेक्तियों का यतुक्षिक करम है उनको अरेश्ट करें